नौकरी लगते ही पलटी पत्नी, मेहनत मजदूरी कर पत्नी को पढ़ाया, नौकरी लगवाई। Bihar Police में नौकरी लगते ही पति को किया बाय बाय। बिहार के गया में यूपी की ज्योति मौर्य की तरह प्रीति कुमारी की स्टोरी की चर्चा हो रही है। यहाँ एक मजदूर पति के साथ धोखा हुआ है। पत्नी प्रीति कुमारी Bihar Police में कांस्टेबल बनते ही पति मिथिलेश कुमार को छोड़कर चली गई। मिथिलेश ने कड़ी मेहनत करके प्रीति को पढ़ाया लिखाया, लेकिन जैसे ही प्रीति की नौकरी लगी उसने मजदूर पति को छोड़ अलग रहने का फैसला ले लिया। दोनों की शादी दो हज़ार सत्रह में हुई थी। उनका एक छह साल का बच्चा भी है। मामला गया के शेरघाटी थाना क्षेत्र के श्रीरामपुर पंचायत के भुजौल गांव का है। मिथिलेश ने कहा कि शादी के बाद से ही सब ठीक चल रहा था, लेकिन बोधगया बी एम पी में नौकरी लगने के बाद प्रीति का व्यवहार बदल गया। अब वो ना तो फोन उठाती है और ना ही मिलना चाहती है।
मामला अभी सब क्या हुआ है?
मेरा नाम मिथिलेश कुमार है, मेरे पिता जुगेश प्रजापति, मेरी पत्नी प्रीति कुमारी है, जिसका ब्याह पहले हो चुका था।
हम्म हम्म।
उससे हम दोबारा ब्याह दो हज़ार सत्रह में किए।
किसके साथ?
उसके बाद उसका पढ़ाए, परीक्षा दिया है, उसके बाद जॉब लगा दो हज़ार इक्कीस में।
हम्म हम्म।
उसके बाद हम लोग Bihar Police बी एम पी सत्रह बोध गया, सिपाही नंबर पचासी है, जो कि सामने है।
किस चीज़ में लगा? अच्छा। हम्म हम्म। हम्म
वहाँ दो तीन साल से वो आप बोलती है कि नहीं रहना चाहते हैं, मारते हैं पीटते हैं, हम पे आरोप लगा रहे हैं, जो कि वैसा हमने उनके साथ कुछ नहीं किया।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
होली के टाइम वो घर आ रहे थे, हम उस टाइम पढ़ाई कर रहे थे, दरोगा की तैयारी कर रहे थे। तो उस टाइम वो बताएं कि आप भी चले आइए,
हम्म
आप भी चले आइए, हम भी आ रहे हैं। तो मुंगेर से आ रहे थे, हम बिहपुर थाना कटिहार तरफ से आ रहे थे। तो उन्होंने बोला कि हम बोले कि रात हो जाएगा, रुकना गया में है। तो बोले कि हम आके बोध गया में रुकेंगे। तो बोध गया में जब हम कैंप में बोले कि कैंप में रहेंगे, कैंप में वो नहीं थे। तो हम यहाँ आए तो करीब सौ लड़की लोग उनके चिन्हती थी, भैया भैया बोल के खाना वाना खिलाए। हम रात भर यहाँ रुके। जब सुबह हुए तो दूसरे के रूम पे पाए गए और कोई रूम पे मिले।
दूसरे के? अच्छा, क्या पता नहीं।
तो वो बोलते हैं, हम बोले कि कहाँ थे रात भर, उन्होंने मोबाइल बंद करके रखा था, अथी करके रखा था। तो उसी बात पे तब से वो ने हमसे फ़ोन करते हैं, मेरा नंबर ब्लैक लिस्ट में डाल रखा है। और जब हम यहाँ तीन तीन से चार बार मैडम या सर से, कमांडर सर से मिलने के लिए आए तो ना उन्होंने मिला। हम दो तीन बार दरखास्त भी दिया है, उसके पास मेरे अथी भी है, रिसीविंग करके भी दिया है, और नहीं मिले। और बोले कि कुछ भी होगा हम फ़ोन करके आपको बुलाएंगे। ना अभी तक फ़ोन किए हैं और न बुलाए हैं, न कोई कार्रवाई नहीं किया गया है।
कोई कार्रवाई नहीं की? तो बच्चा भी है?
और हाँ, एक मेरा बेटा है, वो हम बात।
मिथिलेश ने Gaya एस एस पी को लिखित शिकायत दी है। उसने एस एस पी से गुहार लगाई है कि उसकी पत्नी को उसके पास वापस भिजवा दिया जाए। वहीं बोधगया बी एम पी में तैनात महिला सिपाही प्रीति कुमारी का कहना है कि वो अपने पति से तंग आ गई है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। गया से मिथिलेश कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।